नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों मैं आपके साथ jaiswal sir, आपके अपने परिवार, शिक्षकों के परिवार पे सभी दोस्तों का welcome, अभिनंदन करता हूं। jaiswal sir आप सभी को नमन करते हैं। दोस्तों बात करेंगे maths pedagogy के practice set नंबर एट की बात करेंगे। जैसा आप लोगों को पता है, प्रत्येक practice set में पंद्रह बेहतरीन लाजवाब प्रश्न होते हैं, विद डिटेल के साथ होते हैं। जैसे आपके एग्जाम में आना है, जैसे सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आपके एग्जाम के जैसे संभावित प्रश्न या उससे रिलेटेड पूरी कंसेप्ट क्लियर करेंगे। और इसके पिछले practice set देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों बेल आइकन प्रेस कर लें और प्लेलिस्ट में जाके चैनल को विजिट कर सारे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। साथ ही साथ नोट्स, पीडीएफ फाइल सब कुछ फ्री में आपको टेलीग्राम में मिल जाता है, तो वहां पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि गणित शिक्षण की या गणित शिक्षक की विशेषता होती है गणित उपकरणों को प्रयोग करने की क्षमता में, कक्षा संचालन की योग्यता या शिक्षण विधियों का ज्ञान या उपरोक्त सभी। आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं तो आप सभी लोग जानते हैं कि आप अगर गणित के शिक्षक हैं तो आप में क्या विशेषता होनी चाहिए। तो गणित गणित उपकरणों को प्रयोग करने में आप में क्षमता होनी चाहिए, आप में कक्षा संचालन की योग्यता होनी चाहिए, आप में शिक्षण विधियों का ज्ञान होना चाहिए। तो दोस्तों आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद मेरे सभी प्यारे मित्रों का, सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का। दूसरा प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है कि दौड़ का मैदान से अभिप्राय क्या है। अगर दौड़ का मैदान है उसके लिए ग्राउंड होना चाहिए, ग्राउंड होगा एक, ठीक है, जो एक रनर होता है, एक जो एक धावक होता है उसके लिए क्या होता है, रास्ता होना चाहिए, सड़क होनी चाहिए साइकिल चलने के लिए। वैसे ही दौड़ का मैदान से अभिप्राय दोस्तों क्या होगा, पाठ्यक्रम होगा, शिक्षा क्रम होगा, शिक्षा क्रम व पाठ्यक्रम दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, यहाँ पे शिक्षा क्रम लिखा हुआ है, शिक्षा क्रम व पाठ्यक्रम दोनों चीजें। देखिए दौड़ का मैदान से अभिप्राय क्या होता है, पाठ्यक्रम से होता है। किसी बच्चे का दौड़ का मैदान वहां से, क्योंकि यह पेडागॉजी का प्रश्न है तो पेडागॉजी का प्रश्न बच्चों के लिए और शिक्षक से संबंधित ही होते हैं। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, दौड़ का मैदान से अभिप्राय आपका पाठ्यक्रम हो जाएगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। I hope सभी प्यारे मित्र अभी तक वीडियो को लाइक अवश्य कर लिया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि बीजगणित शिक्षण की विधि है। जी हाँ दोस्तों, बीजगणित जो शिक्षण की विधि प्रदर्शन विधि होती है, खेलकूद विधि होती है, समीकरण विधि होती है, या आपके अनुसार यहाँ पर कोई नहीं होगी। तो आपका फीडबैक क्या कह रहा है, आपका जो फीडबैक है, आपका जो कमेंट बॉक्स है, आपका जो ओपिनियन है वह क्या कह रहा है कमेंट बॉक्स में आप सभी लोग बताएंगे। और पंद्रह में से आपके दृष्टि आपका स्कोर क्या है सभी लोग कमेंट करेंगे। अगर टेन प्लस या ट्वेल्व प्लस है तो बहुत ही बेहतरीन है, अगर इससे कम रहे तो कोई दिक्कत नहीं है। प्लेलिस्ट में जाकर सभी classes ज्वाइन कीजिए। ठीक है, बीजगणित शिक्षा की जो विधि कहलाती है दोस्तों वह हमारी समीकरण विधि कहलाती है। बीजगणित शिक्षण की विधि समीकरण विधि कहलाती है। और गणित शिक्षण के नियम व निष्कर्ष कैसे होते हैं ये शायद varg 3 में पूछा गया प्रश्न है प्रीवियस ईयर पेपर में। तो दोस्तों सभी लोग जानते हैं वस्तुनिष्ठ और सार्वभौमिक दोनों, यानी कि पहला और दूसरा ऑप्शन दोनों सही हो जाएगा। ठीक है, सी ऑप्शन वाला सही हो जाएगा। गणित शिक्षा, शिक्षण के जो नियम व निष्कर्ष होते हैं वस्तुनिष्ठ आपके और सार्वभौमिक होते हैं। ती, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगला प्रश्न है, रेखा गणित शिक्षण की विधि है। जी हाँ, बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है, सीधा सिलेक्शन से कनेक्टेड है और संभावित प्रश्न है कि रेखा गणित शिक्षण की विधि है, सूत्र सूत्र आधारित है, खेल कूद है, अभ्यास है या प्रदर्शन है। अब आपका कमेंट आपको ओपिनियन तय करता है, क्योंकि आप लोग ज्ञानी हैं, सर्वज्ञ हैं और jaiswal sir आप सभी को नमन करते हैं दोस्तों, सलाम करते हैं। रेखा गणित शिक्षण की विधि हमारी प्रदर्शन विधि कहलाती है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, बेहतरीन लाजवाब है और सिक्स नंबर प्रश्न ध्यानपूर्वक देखिएगा। पंद्रह प्रश्नों के सेशन, पंद्रह प्रश्नों का क्लास बेहतरीन लाजवाब है। दोस्तों गणित शिक्षण में छात्रों की रुचि पैदा करने के लिए आवश्यक क्या होता है? अगर आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, आपकी नियुक्ति हो गई, आप एक गणित के अध्यापक बन गए, शिक्षक बन गए, तो आप लोग ये बताइए गणित शिक्षण में छात्रों की रुचि पैदा करना हो तो उसके लिए क्या आवश्यक होगा? अतिरिक्त कक्षाओं की व्यवस्था आप करेंगे, या आपको कलांशों में वृद्धि करनी होगी, या आप जो है खेल विधि द्वारा शिक्षण करवाएंगे, या आप जो है अधिक पुस्तकें खरीदना ही, ठीक है, आप बच्चों से बोलेगा आप अधिक पुस्तक खरीदिए, क्योंकि या आप स्वयं अधिक पुस्तकें खरीदेंगे, क्योंकि आपको रुचि पैदा करना करवाना है। आप सभी प्यारे मित्र भाई बहन, आप सभी अध्यापक अध्यापिकों को बच्चों पर रुचि पैदा करना है, तो आपके लिए प्रश्न है आपको क्या करना पड़ेगा। तो आपको दोस्तों सबसे ज़्यादा रुचि किसमें होती है? बच्चों में खेल के प्रति होती है, तो खेल विधि द्वारा जो है शिक्षण करवाना यह आवश्यक होता है गणित शिक्षण में छात्रों की रुचि पैदा करने के लिए। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। मेरे सभी प्यारे मित्र जितने भाई बहन पहली बार विजिट कर रहे हैं, जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने परिवार को और फैमिली को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि शिक्षा ही प्रकाश है। बात करेंगे दोस्तों अगले प्रश्न की कि गणित शिक्षण में सहायक सामग्री सहायक सामग्री का उद्देश्य नहीं है। निगेटिव प्रश्न है, नकारात्मक प्रश्न है। नकारात्मक प्रश्न सीधा सिलेक्शन से कनेक्टेड होते हैं, संभावित प्रश्न होते हैं कि गणित शिक्षण में सहायक सामग्री का उद्देश्य नहीं है शिक्षण को रुचिकर बनाना, विशिष्ट बालकों के शिक्षण में सहायक या अध्यापन को आकर्षक बनाने हेतु या भाषा में ज्ञान वृद्धि। भैया मेरे प्यारे मित्र शिक्षक बंधु, ये बताइए सभी प्यारे भाई बहन कि गणित शिक्षण में सहायक सामग्री का पूछा गया है उद्देश्य, ठीक है, तो शिक्षण को रुचिकर बनाना ये होता है, सहायक सामग्री होगा, ठीक है। और विशिष्ट बालकों के शिक्षण में सहायक ये भी होगा, जो शिक्षण सहायक सामग्री होती है, जो विशिष्ट बालक होते हैं उनको शिक्षण करने में सहायता होती है। और अध्यापक को आकर्षक या अध्यापन जो होती है आप लोग पढ़ाने का, तो उसको आकर्षक बनाने हेतु भी आपके सहायक सामग्री का उद्देश्य होता है गणित शिक्षण में। लेकिन भाषा के ज्ञान में वृद्धि होना, जी हाँ, भाषा के ज्ञान में वृद्धि होना गणित शिक्षण के सहायक सामग्री का उद्देश्य नहीं होता है। तो आपका डी आपका नकारात्मक ऑप्शन है, निगेटिव प्रश्न पर निगेटिव आंसर हमें क्लिक करना होता है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अब अगला प्रश्न है कि देखिए आपको पता है एक प्रश्न जरूर दस शब्द से सामग्री से एक जरूर प्रश्न पूछा जाता है, चाहे नकारात्मक हो चाहे पॉजिटिव हो चाहे सकारात्मक प्रश्न हो, निगेटिव प्रश्न हो। तो दृश्य शब्द सामग्री है, श्यामपट्ट हो गया, रेडियो हो गया, टेलीविजन हो गया, चार्ट हो गया। तो टीवी की बात करेंगे। टीवी की अगर हम बात करें, टीवी यानी टेलीविज़न, तो आप लोग सभी लोग जानते हैं टेलीविज़न में साउंड भी होता है, साउंड होता है यानी कि हमें आवाज़ भी आती है और हमें दिखाई भी देखता है, यानी कि वहाँ पे पिक्चर या वीडियोग्राफी भी होती है तो वहाँ पे हमें दिखाई भी देता है। अर्थात दस सब सामग्री हमारी टीवी में हो जाए, क्योंकि श्यामपट्ट दिखाई देता है, ये साउंड में आ जाए, सॉरी इसमें आ जाएगा, देखने में वीडियो, वीडियो में आ जाएगा, और रेडियो में जो होता है दिखने में यानी कि पिक्चर में आ जाएगा, रेडियो यानी कि साउंड में आ जाएगा, केवल सुनाई देगा आपका। और टीवी सुनाई भी देखता है, आपको दिखाई भी देता है, चलचित्र जहाँ पर होता है, चार्ट केवल आप लोग देख सकते हैं। तो I think समझ गए आप लोग सभी लोग कि टीवी वाला ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि आकृतियों के निम्नलिखित पहलुओं में से किसका प्राथमिक स्तर में कोई संबंध नहीं है। ये भी आपका नकारात्मक नेगेटिव प्रश्न है, ध्यानपूर्वक समझिएगा। जो आकृतियां होती हैं, आकृतियों के निम्नलिखित पहलुओं में से किसका प्राथमिक स्तर से कोई संबंध नहीं है। अब आपकी आकृतियां दे गई, प्रतिरूप यानी जो पैटर्न होता है, सममित, कोण, चौपड़, ये सारी क्या है आपकी आकृतियां कहलाती हैं। ठीक है, ये सारी आकृतियां हो गई। अभी आकृतियों के पहलुओं में किसका संबंध प्राथमिक स्तर से कोई नहीं है। आपको अध्यापक अध्यापिका बनना है तो जानना बहुत जरूरी है कि प्राथमिक स्तर में देखिए प्रतिरूप पैटर्न का संबंध होता है, सममित का होता है। पैटर्न कैसे, अब एक लिखा है यहाँ पे, या यहाँ पे आपने तीन लिख दिया, बीच में एक डब्बा बना है, तो बच्चों से बोलते हैं यहाँ पे क्या भरेंगे बच्चे, बच्चे दो बोलते हैं कि यहाँ पर दो होगा, तो ये पैटर्न ही कहला जाता है। ठीक है, सममित हो गई, सममित आकृति में पहचानना कि समान आकृति मतलब है, जैसे ये आ गया, इसी प्रकार डब्बा बन गया, तो सममित ये है कि नहीं, इसके सममित है यानी पूरी आकृति आ जानी चाहिए। ठीक है, यानी कि पूरी आकृति सममित मतलब समझ गए हो, समान वाली आकृति, समान मिति की। ठीक है, तो ये हो गया। चौपड़ भी आपका जो रहता है, ठीक है, चौपड़ भी आप लोग समझते होंगे, तो ये भी आपका जो अब एग्जाम में क्या है या प्राथमिक स्तर के संबंध में है। लेकिन कोण का जो है दोस्तों, प्राथमिक जो कोण की आकृति होती है, इनके पहलुओं में प्राथमिक स्तर का संबंध नहीं होता है, ना कोण का होता है। अगर अनुपात ऑप्शन में आ जाए तो वो भी नहीं होगा आपका। ठीक है, I think आप लोग समझ पा रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद jaiswal sir को सपोर्ट करने के लिए, शिक्षा को सपोर्ट करने के लिए, क्योंकि आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है कि प्राथमिक स्तर पर गणित की पहेलियां मदद करती हैं। जो हमारा प्राइमरी लेवल होता है, प्राथमिक स्तर है, उसमें गणित की पहेलियां जो है मदद करती हैं। कक्षा के प्रतिभा संपन्न विद्यार्थी को पहचानने में मदद करती हैं।
विद्यार्थियों को मनोरंजन प्रदान करने में मदद करती हैं, समस्या सुलझाने के कौशल को परखने में मदद करती हैं, या समस्या सुलझाने के कौशल को प्रोत्साहित करने में मदद करती हैं। सभी लोग कमेंट करेंगे। बेहतरीन प्रश्न है दोस्तों। जी हाँ, सीधा सिलेक्शन से कनेक्टेड है, संभावित प्रश्न है और इसी टाइप के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो प्राथमिक स्तर पर गणित की पहेलियां मदद करती हैं दोस्तों, किस पर मदद करती हैं सभी लोग कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। तो ये दोस्तों जो मदद करती हैं ये हमारे किस में करती हैं, सभी लोग कमेंट करेंगे। समस्या सुलझाने के कौशल को परखने में मदद करती हैं। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। प्रश्न पूछा जा रहा है कि गणित की कक्षा में संप्रेषण का उल्लेख किस क्षमता का विकास करना होता है? दंड आरेख यानी कि बार ग्राफ को देखकर आंकड़ों का अर्थ लगाना, कक्षा में पूछे गए प्रश्नों का तुरंत उत्तर देना, या गणित की समस्याओं पर दूसरे के विचारों का खंडन करना, या मेरे प्यारे मित्रों गणितीय विचार को सुव्यवस्थित या संचित और स्पष्ट करना। तो आंसर तो आपने देख लिया होगा, तो डी ऑप्शन आपको सही कर देना है कि गणित की कक्षा में संप्रेषण का उल्लेख किस क्षमता का विकास करना होता है। तो गणित की कक्षा में संप्रेषण का उल्लेख दोस्तों गणितीय विचार को सुव्यवस्थित और संचित और स्पष्ट करना का विकास जो है, क्षमता जो है इनके उल्लेख में क्षमता का विकास करना होता है। तो डी ऑप्शन आप लोगों को सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कि गणित की पाठ्यपुस्तक में विभिन्न प्रकरणों में खंड अभ्यास समय को समावेशित करने का उद्देश्य होता है। जो गणित की पाठ्यपुस्तक होती हैं उनमें विभिन्न प्रकरणों में खंड अभ्यास समय को समावेशित करने का उद्देश्य। खंड अभ्यास आप लोग समझ गए, खंड अभ्यास मतलब होता है थोड़ा थोड़ा करके, खंड बाई खंड करके, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप करके उनको समावेशित करने का उद्देश्य क्या होता है? विद्यार्थियों को आनंद व मस्ती प्रदान करना, दैनिक जीवनचर्या में बदलाव करना, समय का बेहतर सदुपयोग सुनिश्चित करना या विस्तृत अधिगम अवसर प्रदान करना। तो मेरे प्यारे मित्रों गणित की पाठ्यपुस्तक में विभिन्न प्रकरणों में खंड अभ्यास जो समय होता है, खंड अभ्यास समय को समावेशित करने का उद्देश्य यही होता है। क्या होता है दोस्तों? वह उद्देश्य होता है विस्तृत अधिगम अवसर प्रदान करना। इससे क्या होता है, बच्चों में विस्तृत यानी अधिक से अधिक उनका क्या है अधिगम करने में अवसर उनको मिलता है, सीखने का अवसर मिलता है आपका। तो डी ऑप्शन आई थिंक सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अब देखते हैं अगला प्रश्न, दो प्रश्न और है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भिन्न की इकाई से शिक्षक ने छात्रों में या छात्रों से किन्हीं पांच भिन्नों की सूची बनाने के लिए कहा। आपकी नियुक्ति हो गई, आप अध्यापक अध्यापिका बन गए, आपने क्या किया कि भिन्न की इकाई में आपने क्या किया, छात्रों में किन्हीं पांच भिन्नों की सूची बनाने के लिए कह दिया। तो दोस्तों ये जो आपने कह दिया ये सोचने के उच्च स्तर के काम में आएगा, ठीक है, या आपके विश्लेषणात्मक सोच को कह यह निर्देशित करेगा, या त्रिविमीय आकाशीय सोच को आपका जो है निष्कर्षित करता है या सोचने के निम्न स्तर को। तो भिन्न की इकाई से शिक्षक ने छात्रों से किन्हीं पाँच भिन्नों की सूची बनाने के लिए कहा, यह क्या कहलाएगा, कौन सा ऑप्शन यहाँ पे होगा सेट, वह यह होगा कि सोचने के निम्न स्तर को दर्शाता है, सोचने के आपके निम्न स्तर को दर्शा देता है। अगर भिन्न की इकाई से, ठीक है, छात्रों का किन्हीं पाँच भिन्नों की सूची बनाने के लिए कहना, तो भिन्नों को सूची बनाना क्या कहलाएगा, ये सोचने के निम्न स्तर को दर्शा देगा, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्यारा सा प्रश्न है कि कक्षा दो के शिक्षार्थियों को सरल आकृतियां उसके लंबे और किनारों से परिचय कराने का सबसे उत्तम उपकरण क्या होगा। कोई भी एक सरल आकृति बना दी गई, कोई भी एक सरल आकृति बना गई और इस आकृति को उसके लंबे जो किनारे होते हैं, ठीक है, उसको किनारों से अगर परिचय कराना हो तो सबसे उत्तम उपकरण क्या होना चाहिए? श्यामपट्ट का तल, जियो बोर्ड या आपका थ्री डी सेलिट्स के नेट्स होने चाहिए या क्यूब होना चाहिए। अब आपका जवाब, आपको ओपिनियन, आपका फीडबैक क्या कहता है, आपको कमेंट के माध्यम से बताना है कि कक्षा दो के शिक्षार्थियों को, कक्षा दो के विद्यार्थियों को, बालक बालिकाओं को सरल आकृति उसके लंबे और किनारों से परिचित कराने का सबसे उत्तम जो उपकरण होता है दोस्तों, वह हमारा जियो बोर्ड होता है। जियो बोर्ड है क्या चीज़ दोस्तों? यह एक दृश्य शिक्षण सामग्री होता है और इसमें पिन धागों की सहायता से विभिन्न ज्यामितीय आकृतियां बनाई जाती हैं। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न यह है कि कक्षा चार के शिक्षार्थियों को यह समझाने के लिए कि शेष हमेशा विभाजक से कम होता है उचित उपागम होगा। कक्षा चार के विद्यार्थियों को यह समझाने के लिए जो शेष होता है वह हमेशा जो है विभाजक से कम होता है, तो आपका उचित उपागम क्या होगा? अनेक बार विद्यार्थियों को मौखिक रूप से स्पष्ट करना, विभाजन वाले सवालों को मिश्रित भिन्नों के रूप में निरूपित करना और स्पष्ट करना कि भिन्न का अंश शेष है, वस्तुओं को विभाजक के गुणजों के रूप में सामूहीकृत करना और प्रदर्शित करना कि वस्तुओं की संख्या जो समूह में नहीं है वह विभाजक से आपकी कम है। या चौथा ऑप्शन चूज करेंगे कि श्याम पट पर विभाजन करने वाले बहुत सारे सवाल करना और दिखाना कि हर बार शेष विभाजक से कम है। कौन सा ऑप्शन सही होगा? ध्यानपूर्वक देखना है। कक्षा चार के विद्यार्थियों को समझाना है कि शेष हमेशा विभाजक से कम होता है, तो उचित उपागम यही होगा कि वस्तुओं को विभाजक के गुर्जों में समूहीकृत करना और प्रदर्शित करना कि वस्तुओं की संख्या जो समूह में नहीं है वह विभाजक से कम होगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों ये पंद्रह क्वेश्चन को अटेंड करने के लिए। और अंत में ज़रूर बताएंगे कि पंद्रह प्लस में क्या आपके ट्वेल्व प्लस आ रहे हैं, टेन प्लस आ रहे हैं, अपना अपना स्कोर सभी लोग कमेंट करेंगे।
और आपके अगर स्कोर कम है तो कोई दिक्कत नहीं, हर एक practice set अटेंड करें, हर एक क्लास अटेंड करें। आपका अपना परिवार अवर फैमिली है। और राष्ट्र हित में शिक्षा की बात करते हैं, फ्री नोट्स, वीडियो फाइल सब कुछ आपको फ्री में है कि क्योंकि दोस्तों यहाँ पे सिलेक्शन सर्वोपरि है और राष्ट्र हित में शिक्षा की बात की जाती है, जो मोरल टारगेट है वो केवल ओनली वन फॉर सिलेक्शन है। और जो भी दोस्तों कोशिश रहती है वह आप लोगों तक, ठीक है, हेल्प करने की, मदद करने की, क्योंकि यह शिक्षकों का परिवार है और शिक्षक जो होते हैं राष्ट्र निर्माण में सबसे बड़ा योगदान उन्हीं को होता है। तो सभी आप लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाओं को jaiswal sir का नमन स्वीकार कीजिएगा। jaiswal sir आप सभी को नमन करते हैं दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।